हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू डाउटनेट एन वेलकम ट्यूर आईटी क्लास तो बच्चो मेरा नाम है आक कर्षा और मैं आकवा कंप्यूटर एजुकेटर तो बच्चो आज हम बात करेंगे पार्ट बी जो हमारी बुक है सब्जेक्ट स्पैसिफिक स्किल उसका तो आपको बहुत ही ध्यान से पढ़नी है जब मैं आपको स्टार्ट करूंगा आज तो हम ओर विव लेंगे सिर्फ किस यूट के अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है और समझना है थोड़ा की डेटाबेस क्या होता है ठीक है बच्चो तो अगर मैं बात करूँ डेटाबेस से पहले कि हम जानते डेटा क्या होता देखिए डेटा एक्चुली होता है इन्फरमेशन अगर मैं बात करूँ कि आपका स्कूल आपके स्कूल का जो आपकी क्लास के अटेंडेंडेंस रिस्टर होता है उसमें क्या होती है वह इन्फरमेशन क्या है वो डेटा है जो हमारे लिए एक information के काम पे आ रहा है अगर जैसे के अटेंडिन रिस्टर हम उपेन करें तो एक information बनती है कि भाई रोल नंबर और स्टूडेंट का नेम यह इस डेट को प्रेजेंट था या एपसेंट था तो वो हमारे लिए कोई information वो डेटा क्या है हमारे लिए information अब इस डेटा को हम स्टोर कहां करते हैं अब इस डेटा को हम स्टोर करते हैं बेटा डेटाबेस वे तो डेटाबेस एक्चली क्या होती है एक जगह होती है जहां पर हम अपने डेटा को स्टोर करके रखते हैं उसी को हम बोलते हैं data collect करके रखा हुआ है क्योंकि बच्चे जो भी स्टूडेंट प्रेजेंट है या एपसेंट है प्टिकुलर डेट को कि उनका सारा डेटा उस रेजिस्टर एटेंडेंस के अंदर मेंटेन करके रखा जा जैसे की बात करूं आपकी लाइबरेरी की तो लाइबरेरी क्या है एक डेटा बेस है क्योंकि लाइबरेरी के अंदर बच्चे क्या है एक बुक्स एक और्डर में रखी है कि भाई इस जगा ये बुक है इस जगा ये बुक है ठीक है तो वह भी एक डेटा बेस है अग्जामपल की बात करूं अगर मैं एक्जामपल की बात करूं कि जैसे कभी भ लीज़े कोई application download किया और application के तुरू आपने कुछ form fill up किया जिसमें आपका personal information जैसे name last name ठीक है और आपका phone number आपका address तो आप fill करते हो वो क्या है वो आपकी information है जब आप उस form को submit करते हो तो वो information जा कि कहा होती है database में store होती है ठीके बच्चे तो अगर आप से कोई पूच्टा है कि database क्या होता है तो database is a collection of data अब बच्चे वो database जो है उसको manage करने के लिए एक हमारे पास क्या होता जिसको हम बोलते dbms database management system जिसे हमें इस unit के अंदर पढ़ना है कि वो जो है ठीक है कि उन डेटा के अंदर उस database के अंदर हम डेटा कैसे इंसर्ट करते हैं यहां वहां से data कैसे retrieve करते हैं या fetch करते हैं जैसे कि अगर यह diagram देखे तो बच्चे यह diagram के अंदर यह हमारा database है क्योंकि database के अंदर होती है data और data को हम क्या बोलते है information अब अगर आपको कोई भी information चाहिए तो इसे डिवाइस बने हैं यह डिवाइस हैं तो यह information कहां से ले रहे हैं database से ले रहे हैं ठीक है तो आप समझ गए होंगे कि data database क्या है और उसी को manage करने के लिए बटा क्या बोलते हैं dbms बोलते हैं जिसे हम बोलते रिट्रीव करते हैं ठीक है अब वो काम कैसे होता है वो काम तो आपको लेक्चर में पता चलेंगे की लेक्चर के आगे आने लेक्चर जो मिलेंगे आपको database management system by unit no.3 से वहां पर आपको पता चलने बारे तो बच्चो आई तिंग यह थोड़ा का concept आपको clear होगा कि से अंदर हम करने क्या वाले हैं तो अगर मैं बात करूँ कि इस चैप्टर के अंदर इस unit के अंदर हम क्या क्या concept cover करेंगे जो हमारे exam point of view से important है तो बच्चो इस unit के अंदर हम सबसे पहले जानेंगे concepts कि database management system के concept क्या होते हैं जो कि हमारा session no.1 जो कि हमारे unit का पहला part होगा ठीक है फिर हम जानेंगे create tables, edit tables, union wizard and SQL command तो बच्चो हम SQL का use करेंगे क्योंकि SQL एक programming language होती है जिसके तुरू हम database को manage करते हैं data insert करते हैं उसमें तो इसको हम आदने आली चीजों में बात करेंगे ठीक है और operations perform करेंगे जो table हम create करेंगे database के अंदर उस पर operations perform करेंगे क्योरी run करके हम वह से data fetch भी करेंगे और बच्चे create forms and reports using wizard तो बच्चो मैं आपको सारे topic cover करूंगा theory with practical तो practical में हम जो software use करेंगे बच्चे वो software का नाम होगा open office जो कि आपके syllabus में है जो कि आपके syllabus में है open office software का use करेंगे जिसमें मैं आपको बताऊंगा how to create tables ठीक है using wizard using SQL तो यह सारी चीज़े आपको पता चले अगर आप practical करोगे तो आपको बहुत सिंपल तरीके से सारी चीज़े समझ में आ जाएगे तो यह unit में आपको theory भी मिलेगी और उसके practical भी मिलेंगे तो यह सारे topic cover करने है और इसी में से topics में से exams के अंदर आपके question आएंगे तो बच्चों यह unit बहुत ज़रा important होने वाली आपके लिए और यह बात का ध्यान रखना है कि open office software का हम use करेंगे जिसमें हम database के तुरू काम करेंगे ठीक है उसमें table बनाएंगे table के अंदर data insert करेंगे तो वहां सारी चीज़े आपको clear हो जाएंगे तो इस session में मैं आपको overview देना चाहता हूं तो थोड़ा बहुत आप भी knowledge ले सकते हैं नहीं लेना चाहते तो मेरे साथ रहिएगा मैं आपको सारी knowledge दूंगा इस chapter से इस unit से और आपके सारी concept clear करेंगे कि जिसके तुरू आप exam में कोई भी आया हूँ equation database management system से छोड़ के नहीं आएंगे आप उसको attempt करके आएंगा और अच्छे माक्स score करेंगे ठीक है students तो आज की ये एक overview था कि भाई हम क्या क्या पढ़ने वाले हम डेटा के बारे में मिलनी पढ़ने वाले है database क्या होता है और database management system क्या होता है तो यह सारी चीज़े कवर करें इनके अंदर कुछ और concepts आएंगे उनको भी समझेंगे जो की exam point of view से काफी important है ठीक है students तो भाई अब आने वाली जो lectures होंगे वह आपके unit number third part B के ठीक है जो subject specific skill की unit number third है database management system पे उस पे आपको lectures मिलेंगे और वो lectures आपको बिल्कुल perfectly तरीके से तयार किये जाएंगे कि जिससे कि आपकी preparation बहुत अच्छे साच्छे हो सके तो बच्चो अगर मेरे वीडियो या लेक्चर्स पसंदा रहे हैं तो like subscribe share करना बिल्कुल ना भूले चैनल को subscribe कर दे वीडियो को like करें और share भी करें अपने friends circle में कि जो भी students आपके friends है IT code 402 को तो वह भी इस class को देखके अपनी exam की preparation अच्छे से कर सकते हैं ठीक है students तो अगली class में मिलेंगे unit के साथ unit number 3 database management system के साथ और आपकी preparation बहुत ही अच्छी तरह के से कराई जाएगी doubt net पे तो thank you very much बच्चो आना जरूर है class को like भी करें share करें और subscribe करें चैनल को हमारे कि आपको IT402 की और भी classes आएसे आगे मिलते थैंक यू बच्चो बाई बाई टेक केर